अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे bharwa karela ki recipe, जो बहुत ही चटपटे और मज़ेदार बनकर तैयार हुए हैं। ये मैंने अपने तरीके से बनाया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने कैसे बनाया है। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है पाँच से छः करेले। ये हमारे करेले छोटे साइज़ के हैं और इसको मैंने अच्छे से वॉश भी कर लिया है। दोनों किनारों से हम थोड़ा-थोड़ा काट कर निकाल देंगे। करेलों को बीच से हम कट लगाएंगे। तो मैंने इस तरह से करेलों को बीच से काट लिया है। इसके अंदर जो बीज है उसको हम चम्मच की मदद से इस तरह से निकाल लेंगे। चम्मच के दूसरे तरफ से हम निकालेंगे तो बड़े आसानी से सारे बीज निकल जाएंगे। तो इस तरह से करेलों के सारे बीज हमें निकाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें से सारे बीज हमारे निकल गए हैं। और ये जो बीज मैंने करेलों में से निकाले हैं उसे हम फेंकेंगे नहीं। इसका जो सख्त बीज है उसको हम निकाल कर फेंक देंगे और बाकी के जो गूदे हैं उसे हम ले लेंगे। और अगर आपको पसंद नहीं है तो आप फेंक भी सकते हैं। नरम वाले मैंने ले लिए हैं, बाकी के फेंक दिए हैं। तो ये करेलों के मैंने सारे बीज निकाल लिए हैं। अब इसे साइड करते हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि तीन चम्मच साबुत धनिया, छः से सात साबुत लाल मिर्च मैंने लिए हैं। और मैंने ले लिया है दस से पंद्रह कड़ी लहसुन और कुछ खड़े गरम मसाले भी मैंने लिए हैं। आधा छोटा चम्मच अजवाइन, थोड़े से कलौंजी मंगरेल, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा मैंने लिया है और थोड़े से काली मिर्च मैंने लिए हैं। तीन से चार लौंग मैंने लिए हैं, एक स्टार फूल, दो दालचीनी का टुकड़ा मैंने लिया है, तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, थोड़े से जावित्री के फूल। इन सभी मसालों को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो इसके लिए चलते हैं अपने गैस पर। फ्राई पैन को गर्म होने के लिए मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। अब इसमें हम सबसे पहले धनिए को ऐड करेंगे, फिर ऐड करेंगे लहसुन, उसके बाद ऐड करेंगे मिर्ची। इन सभी मसालों को पहले हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से चलाते हुए हम रोस्ट करेंगे। अब इन मसालों को मैंने हल्का सा भून लिया है और ये जो मैंने खड़े गरम मसाले लिए थे उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
अब इन सभी मसालों को हम हल्का सा और रोस्ट करेंगे। अभी हमारे मसाले भुन चुके हैं और मैंने गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है। अब इन मसालों को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मसाले मैंने एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इसको ठंडा होने के लिए हम छोड़ देते हैं। ये मसाले हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और इन मसालों को हम मिक्सी में पीस लेंगे। अभी मैंने दरदरा ही पीसा है और जो करेलों का बीज मैंने निकाला था उसको भी हम इसमें पीस लेंगे। तो इसी मसालों में हम करेलों का गूदा भी पीस लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से सारे मसाले पीस लिए हैं। अब इन मसालों को हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो मसालों को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। थोड़े से हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, थोड़े से मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। एक चम्मच मैंने अमचूर पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप एक लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। थोड़े से मैंने चाट मसाला ऐड किया, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। और मैंने थोड़े से कसूरी मेथी ऐड किया है और मैंने थोड़े से गरम मसाले ऐड किए हैं और आधा चम्मच मैंने किचन किंग मसाला ऐड किया है। ये कसूरी मेथी, गरम मसाला और किचन किंग मसाला पूरी तरह से ऑप्शनल है, ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये मैंने एक बड़े साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज लिया है। प्याज को भी हम इसी में ऐड करेंगे। एक से दो चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल यानी राई का तेल ऐड किया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हम हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर आप नमक भी चेक कर सकते हैं। तो मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि हमारे प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो इन मसालों को रखते हुए पाँच मिनट तक हो चुका है। अब इसे हम दोबारा से मिक्स करेंगे। तो मसाले अब हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। और ये जो मैंने स्टफिंग तैयार करी है इसको हम करेलों में भर देंगे। जितना स्टफिंग हमारे करेलों में आएगा हम उतना ही दबा दबा कर भर देंगे। इस तरह से हम हाथों से दबा दबा कर भरते जाएंगे। तो इस तरह से मसाले मैंने करेलों में भर दिए हैं और इसी तरह से सारे करेले हम भरकर तैयार करेंगे। तो सारे करेले मैंने भरकर तैयार कर लिए हैं इस तरह से। अब इस तरह से हम एक धागा लेंगे। करेलों को हम धागों से इस तरह से बांध देंगे ताकि हमारे मसाले नहीं निकले।
धागों से हम बिना बांधे भी फ्राई कर सकते हैं बड़े आसानी से, पर मैंने सेफ्टी के लिए धागे लपेटे हैं। तो मैंने इस तरह से धागों से बांध लिए हैं करेलों को। इधर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके करेलों को ऐड करते जाएंगे। तो सारे करेले मैंने ऐड कर दिए हैं और गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम कर दिया है। करेलों को हम ढककर फ्राई करेंगे ताकि हमारे करेले भी सॉफ्ट होते रहें। बीच-बीच में हम करेलों को चेक करते रहेंगे और ऐसे हम करेलों को गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे और हम करेलों को ढकते भी रहा करेंगे। इस तरह से करेले भी सॉफ्ट हो जाएंगे और फ्राई भी होते रहेंगे। तो अब ये हमारे करेले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और मैंने गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है और करेलों को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो करेलों को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और जो मैंने धागा बांध कर रखे थे उसको हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो करेलों में से मैंने सारे धागे निकाल लिए हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से एक बार चटपटे करेले बनाकर देखिए, बहुत मज़े के बनते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी ये भरवा करेले की recipe थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।